Hello everyone and welcome back to my YouTube channel Pappu Career Guide, a complete guide for all your career needs. तो फिर आज के हम लोग वीडियो में जो बात करने वाले ये मोस्ट डिमांडेड वीडियो है फॉर रिलेटेड टू TCS. तो इसमें हम क्या देखने वाले हैं वो है आपका TCS updated offer letter acceptance to TCS project allocation. मतलब TCS जो है किस तरह से project एलोकेट करती है, और यहाँ पर मैं लेटेस्ट आपको जो है फुल प्रोसेस इन डिटेल्स में एक्सप्लेन करने वाला हूँ for all the candidates who have who are all are freshers and who all are experience. सबके बारे में हम लोग बताने वाले हैं इस वीडियो में डिटेल्स में, इन तक जरूर देखना। और कितने सारे स्टेप्स होते हैं from the offer letter generate to project allocation को लेकर। तो चलिए बिना किसी फर्दर डिले के करते इस वीडियो को स्टार्ट। और मैं गारंटी देता हूं फ्रेंड, ये वीडियो पूरा देखने के बाद आपके मन में जो भी डाउट्स आते होंगे TCS के रिलेटेड, लाइक डॉक्यूमेंट अपलोड करना, स्टार सर्टिफिकेशन, NSR pin, जो भी आपके मन में डाउट आते होंगे सारे के सारे डाउट्स इस एक ही वीडियो में आपके कंप्लीट सॉल्व होने वाले हैं। ओके, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखना फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, सबसे पहले यहाँ देख लेते हैं TCS updated offer letter acceptance to to project allocation full journey process. Okay, चलिए बता दो फ्रेंड, TCS में जानने के लिए आपके पास बेसिकली TCS दो तरीके से हाई रिक्वायरमेंट करती है। पहला आपका होता है TCS कोड बीटा, दूसरा होता है TCS NQT। और बता दो फ्रेंड, कोड बीटा बेसिकली आपका ऑन कैंपस ही होता है, ये आपके कॉलेज में आते हैं थर्ड ईयर में आप लोग जब होते हो तो। और TCS NQT रिक्वायरमेंट करती है जब आप लोग फाइनल ईयर में होते हो, जो आप लोग I think graduate होने के छः सात महीने पहले TCS फ्री में NQT exam conduct करवाती है एट द टाइम. वो जो है निंजा के लिए भी करती है और एज वेल एज वो डिजिटल के लिए भी रिक्वायरमेंट करती है। तो there is a two process to hiring from the TCS when you are in final year of students. Okay, तो TCS कोड बीटा से लोग भी जाते हैं निंजा एंड डिजिटल के लिए और NQT से भी जाते हैं। तो ज़्यादातर जो TCS हाई रिक्वायरमेंट करती है वो करती है TCS NQT के थ्रू से, और जो कोड बीटा के थ्रू से काफ़ी कम लोगों को देखने को आता है। तो चलिए फिर आगे देखते हैं। तो फिर ये आपका तो फिर आपका जो रिक्वायरमेंट होता है वो आपका NQT clear करने के बाद इंटरव्यू होता है, फिर आपका offer letter then joining letter आता है। बट अभी जो है TCS जो है डायरेक्ट ऑफर लेटर भी सेंड कर रही है। मतलब कि अगर आपका NQT एग्जाम क्लियर होता है तो उसके बाद आपको फ्रेंड जो है इंटरव्यू के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, सीधा आपको डायरेक्ट ऑफर लेटर भी देखने को आते हैं। ओके, तो ये स्टार्ट आपका हुआ था दिसंबर 2021 से लेकर और अभी भी ये चल रहा है। मे बी मार्च में जो लोग NQT एग्जाम दे रहे हैं उनको पा, उनके पास भी जो है डायरेक्ट ऑफर लेटर देखने को आता है, क्योंकि TCS के पास अभी काफ़ी ज़्यादा project है और वो लोगों को बिना इंटरव्यू दिए भी ऑफर लेटर सेंड करती है। बट यहाँ पर जो है TCS एक काम अच्छा कर रही है, वो है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को चेक करना, देन आपका ज्वाइनिंग लेटर देखने को मिल जाता है। आगे देखिए बता दो फ्रेंड, आप लोग जब आफ्टर गेटिंग ऑफर लेटर आपके सामने कुछ इस तरह का टैब जो है मल्टीपल टैब आपके सामने ओपन हो जाते हैं। तो फिर सबसे पहला आपका होता है ऑफर लेटर। जैसे आप लोग ऑफर लेटर पर क्लिक करते हो, अपना तीन स्ट्रीम चूज़ करते हो, और मैं मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ वीडियो स्ट्रीम कैसे चूज़ करना, आप लोग यूट्यूब पर सर्च मार के भी चेकआउट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपना एस पी डॉट नेट रखना है, सी, सी प्लस प्लस रखना है, फिर आपका TCS digital, जो भी आपको सीक्वेंस में रखना है रख सकते हो, ठीक है, वन एंड टू एंड थ्री। फिर आपको पूछा जाता है after clicking, after accepting the offer letter, तो आपसे तीन लोकेशन पूछे जाते हैं। तीन लोकेशन में अपना प्रीफर्ड लोकेशन आप लोग एक ही लोकेशन को तीन बार भी डाल सकते हो।
फिर ये हो जाता है ऑफ़र लेटर एक्सेप्टेड। उसके बाद फिर आपके सामने आता है देखेंगे तो आईएलपी कॉर्नर। तो बेसिकली यहाँ पर जो आप लोग क्लिक करते हो फिर आपके सामने देखने को आता है एनएसआर पिन जनरेशन। तो एनएसआर पिन के ऊपर मैं ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। तो आईएलपी बेसिकली आपका होता है इनिशियल लर्निंग प्रोग्राम, जहाँ पर आपका जो है TCS जो है ट्रेनिंग वगैरह स्टार्ट करा देती है। और इस समय ही जब आपका आईएलपी का शेड्यूल हो जाता है उसके तीन से चार दिन के अंदर में फिर आपके पास जो है एक्सप्लोरर का मेल भी आना चालू हो जाता है। ओके, ठीक है। फिर आपका आता है बैकग्राउंड चेक देन सर्टिफिकेशन, सभी के बारे में बताने वाला अपडेट प्रीफर्ड लोकेशन को भी लेकर, ठीक है। तो फिर ये आपका ILP corner, you have to generate NSR pin for getting and starting with ILP। तो एनएसआर पिन जनरेशन पे ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। Complete it before fifteen day of joining date means at the time of receiving joining letter. Okay, जब आपके पास ज्वाइनिंग लेटर आता है तो उसमें आपका ज्वाइनिंग जो डेट मेंशन किया रहेगा वो आपका पंद्रह से सोलह दिन के बाद का ही मेंशन किया हुआ रहता है। तो उसके बीच में आपको जो है फिर यहाँ पर एनएसआर पिन जनरेट करना होगा, जो कि आपका ट्वेल्व डिजिट का एक पिन होता है, जिसमें बेसिकली आप लोग जो है बताते हो एनएसआर के पोर्टल पर जाके कि yes you are now employ. Okay, तो यहाँ पर ये आपको TCS के लिए ये आपको करना ही करना पड़ता है। ओके, और काफ़ी ईजी प्रोसेस है, मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आई बटन में आपको लिंक दे दूँगा। फिर आपका आता है देखेंगे फिर आपका एलपी कॉर्नर में जैसे क्लिक करते हो फिर आपका आता है नेशनल स्किल रजिस्ट्री। आपको फिर अपना रजिस्ट्री करना पड़ता है एनएसआर के ऊपर में। यहाँ पर आपका सब कुछ मेंशन किया होता है, आपका successful registering with NSR, please accept the declaration below and submit twelve digit IT pin number. तो आप लोग जब जनरेट करते हो तो आपको बारह घंटे के अंदर में आपको जो है एनएसआर के पोर्टल पर लॉगिन करके या फिर आपको एक मेल भी आ जाता है ट्वेल्व डिजिट आईटी पिन का। आपको सिंपली आपका ट्वेल्व डिजिट आप, आपका जो पिन रहता है आपको फिलअप करके आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। तो आपका जो फिर जो है आईएलपी आपका स्टार्ट हो जाता है। ओके, और फिर इसके बाद आपका आता है बीजीसी, जो कि आपका होता है background check form, complete it before fifteen day of joining date, complete it on next step portal. तो TCS नेक्स्ट स्टेप पर आप पोर्टल पे आपको फिर ये सारे सारे पोर्टल जो है कंप्लीट करने होते हैं। TCS आयोन के पोर्टल पर भी आपको काफ़ी कुछ देखने को मिल जाते हैं, डॉक्यूमेंट वगैरह आपको अपलोड डाउनलोड करने पड़ते हैं, स्कैन करने पड़ते हैं, सिग्नेचर करने पड़ते हैं, फिर आपको अपलोड कर देने होते हैं। तो ये सब काफ़ी ईजी प्रोसेस होता है जो कि आपका आप लोग बोल सकते हो। फिर यहाँ पर TCS का जो आपका जितने भी आपके आप बोल सकते हो क्राइम रिपोर्ट, क्राइम सर्टिफिकेशन हो गए आपका, कहाँ पर स्टे कर रहे हो वो सर्टिफिकेट, इस पर भी ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, एक बार यूट्यूब पर चेकआउट भी कर सकते हो। ओके, फिर आपका आगे आता है आपका background check form and upload document. Okay, फिर देखिए आपको टोटल पर चार स्टेप देखने को मिलते हैं। पहला आपका होता है initial initiate BGC, fill BGC, upload BGC document and confirm BGC document. फिर आप लोग जब इनिशिएट करते हो तो आपके सामने बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन टैब देखने को आ जाते हैं। फिर आपको सिंपली बीजीसी को कंप्लीट करने पड़ते हैं। यहाँ पर आपको मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स रहते हैं, आपको अपलोड करने पड़ते हैं। Tenth twelfth PAN card, Aadhaar card, सब कुछ आपको फिर यहाँ पर जो है फोटो करके आपको अपलोड करने पड़ते हैं पीडीएफ फॉर्म में। और वहाँ पर आपको वहाँ जब आप लोग अपलोड करते हो तो वहाँ पर आपको, आपको एक साइज भी मेंशन किया हुआ रहता है। ओके, फिर उसके बाद आपको जो है फिर अपलोड करना है डॉक्यूमेंट, फिर आपको कंफर्म बीजीसी डॉक्यूमेंट आपको एक बार रिव्यू कर लेना है, फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। Background check is an essential process where your credential are checked और फॉर ऑथेंटिसिटी। बता दो फिर अगर आप लोग का परसेंटेज क्राइटेरिया, फिर कोई भी अगर आपका डॉक्यूमेंट में गल, गलती होता है तो फिर आप लोग का ये पूरा कंफर्म ग्रीन टिक नहीं आने वाला है। जैसे आप लोग देखो यहाँ पर जो है इनिशिएट हो चुका है, आपका कंप्लीट नहीं होगा जब तक आप लोग TCS के क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करते हो। आपको TCS जो है होल्ड कर देगी अगर अगर आप लोग किसी भी एक TCS के क्राइटेरिया को मिसमैच करते हो तो you your association with TCS will be subject to an background check in line with TCSL background check policy. Okay, फिर इसके बाद आपको देखने को आता है वो है आपका बैकग्राउंड चेक फॉर्म। जैसे आप लोग इनिशिएट करते हो फिर आपके सामने चार टाइप्स ओपन हो जाते हैं, instruction, basic details, academic and other details and declaration form. और फिर यहाँ आपको देखने को मिल रहा होगा this form is divided into three section, basic details, academic and other details and declaration form. Field जो कि आपका स्टार स्ट्रिक रहेगा, फिर वो आपका मैंडेटरी होता है फिलअप करने के लिए। सम ऑफ द डिटेल्स और मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड यहाँ पर अच्छे से आपको तरीके से। Some of the details entered by you in the TCS application form will be displayed in the form. मतलब कुछ कुछ फॉर्म जो है अपना आप लोग एडिट नहीं कर सकते। जब आप लोगों ने TCS का एप्लीकेशन फॉर्म जो कि नेक्स्ट डे पोर्टल पर है आप लोगों ने अपलोड अपलोड करा होगा वो ऑटोमेटिक आपका भरा रहता है, उसे आप लोग एडिट नहीं कर सकते हो। Okay, you can review and edit some these details in case any changes. In order to make changes uh, to, uh, in uneditable details, you, you can just write to mail ilp.support@tcs.com. ठीक है, बहुत लोग पूछते हैं सर मेरा नाम में स्पेलिंग गलती, मेरे पापा का नाम स्पेलिंग गलती है, तो आप लोग जो है इन केस आप लोग इन, इन ILP सपोर्ट को मेल कर सकते हो। To save the details and navigate to the next next screen, click save and continue. To submit the form, click submit PGC form and declaration form. Please review the details properly before submitting the form. You will not able to edit any details in the form after submission. Okay, और फिर यहाँ पर आपका सर्टिफिकेशन ट्रैकर। बिल्कुल बेसिकली ये होता है कि इसमें आपको दो सर्टिफिकेशन देखने को मिलते हैं। पहला आपका होता है स्टार सर्टिफिकेशन, दूसरा होता है आपका एंसिलरी सर्टिफिकेशन। पहला आपका सर्टिफिकेशन जो है TCS recognized and recommended technical certification that are relevant for initial learning program. तो आप लोग जब यहाँ पर सबमिट करते हो ना तो आपके सामने एक टैब आता है, उसमें आपको मल्टीपल ऑप्शन रहते हैं, वो सब कुछ जो होता है वो TCS recognized and recommended technical certification. अगर आपने वो सर्टिफिकेशन करा होगा आप लोग उसी अपलोड कर सकते हो। तो आप बहुत लोग पूछते हैं सर क्या हम लोग यूडीमी अदर साइट के सर्टिफिकेशन अपलोड कर सकते हैं? नहीं, आप केवल उन्हीं सर्टिफिकेट को अपलोड कर सकते हो जो TCS के रिकॉग्नाइज्ड एंड रिकमेंडेड है। Additional certification other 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 additional certificate recognise by TCS है, जो भी TCS से रिकॉग्नाइज सर्टिफिकेशन है अगर आप लोग उसे कंप्लीट करते हो उसे ही आप लोग अपलोड कर सकते हो। या फिर सर अगर वो छोड़ देते हैं तो अगर आप लोग इसे बिना फिलअप किए एक भी सर्टिफिकेट छोड़ते हो तो भी कोई दिक्कत लेने की बात नहीं है, फिर भी आपका जो है यहाँ पर आपका ज्वाइनिंग में या फिर आईएलपी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला। अगर आपने किया होगा तो आपको प्लस पॉइंट रहता है, लेकिन अगर आपने नहीं किया हो तो भी आप लोग इसे खाली सबमिट कर सकते हो, सबमिट हो जाता है। ठीक है, फिर आपको I have read and instruction and accept पर क्लिक करके सबमिट पर क्लिक कर देना होता है। ठीक है, तो फिर आगे बात करते हैं तो फिर आपका आता है अपडेट प्रीफर्ड लोकेशन, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर अपने आप अपने हिसाब से प्रीफर्ड लोकेशन को डाल सकते हो। तो बता दो फिर आप लोग जब प्रीफर्ड लोकेशन डालते हो तो ये आपके ऊपर डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि करेंटली TCS मास रिक्रूटमेंट कर रही है। अगर आपको TCS देना चाहती है आपके हिसाब से तो भी आपको मिलेगा, नहीं तो ये TCS के बिजनेस डिमांड पर डिपेंड करता है। मान लो आपने इंदौर डाला है तो आपको इंदौर की जगह पर आपको पुणे भी मिल सकता है। ओके, तो मतलब यहाँ पर आपको प्रीफर्ड लोकेशन के हिसाब से कुछ आपको अलग भी मिल सकता है।
Okay, after offer letter with some days you will receive explorer program mail, जैसा मैंने इससे ठीक मैंने एक पहले वीडियो बना के मैंने अपलोड कर चुका हूँ। Program before going to join company Java, Python, dot net and U I आपका देखने को मिलता है। Explorer program different for pass out and final year. For pass out they start receiving earlier, okay, because उनका ऑलरेडी सब कुछ कंप्लीट हो जाता है। And for final year in seven semester B B tech, और जो थर्ड ईयर सेमेस्टर में होते हैं for B S C B C A, क्योंकि इनका तीन साल का कोर्स होता है और बी बी टेक का चार साल का कोर्स होता है। मतलब कि आपको जो एक्सप्लोरर प्रोग्राम का मेल होगा फिर वो आपको जो है फाइनल ईयर में आना चालू हो जाएगा जब आप लोग सिलेक्ट हो जाते हो तो, या फिर आप लोग पास आउट भी हो जाते हो तो आपका एक्सप्लोरर प्रोग्राम का मेल ऑफर लेटर में मेंशन किया हुआ रहता है कि आप लोग जो है एक्सप्लोरर प्रोग्राम के एग्जाम को ट्रेनिंग कंप्लीट कर चुके हो, क्योंकि उनको रिक्रूटमेंट काफ़ी फास्ट करनी होती है क्योंकि आप लोग प्लेस्ड ऑलरेडी हो गए हो। ओके, तो फिर आगे बात करते हैं तो TCS send joining letter for final year student after completion graduation, yes, because आप लोग फिर एक बार सोच के देखना फिर आप लोग अभी तक ग्रेजुएट नहीं हुए हो, आपके पास अभी तक पीटीसी सर्टिफिकेट नहीं आया, तो आप लोग के पास अभी तक जो है ज्वाइनिंग लेटर देखने को नहीं आएगा जब तक आप लोग जो है पूरे के पूरे अपने पढ़ाई को कंप्लीट नहीं कर देते हो। तो before, before getting your joining letter TCS आपको जो है एक्सप्लोरर पे प्रोग्राम करवाती रहेगी, चाहे वो एक्सप्लोरर ट्रेनिंग हो, सीपीए एग्जाम हो, ओके, आईओन एग्जाम हो, सब कुछ आपको करवाती रहती है। At the time of TCS Explorer there are three types of test in Explorer होते हैं। आपका पहला आपका होता है आई I P A, जो कि आपका आयन प्रोटेक्टेड असेसमेंट होता है। दूसरा आपका होता है सी पी ए, जो कि आपका कैमरा प्रोटेक्टेड असेसमेंट होता है। थर्ड आपका होता है O P A, online protected assessment. फिर बता दो फ्रेंड I P A जो आपका होता है वो आपका आपको जो है फ्रेंड आपको सेंटर में जाके आपको देने पड़ते हैं, और आपका ओ पी भी सेम होता है, लेकिन आपका I P में बात करो उसमें आपको इंसेंटिव देखने को मिलता है, इसमें आपको इंसेंटिव देखने को नहीं मिलता। और सी पी ए आपका जो है घर में बैठे जो एग्जाम देते हो सी पी ए वो है। चलिए फिर आगे बात करते हैं तो फ्रेंड तो what is O P A? This is one type of most test, mock test आपका होता है फिर exam, not not for same like C P A, like not for incentive. तो बेसिकली आपका फिर मॉक टेस्ट जैसा एग्जाम देखने को मिलता है। तो बेसिकली आपका मॉक टेस्ट जैसा एग्जाम देखने को मिलता है। चलिए आगे देखते हैं तो फ्रेंड यहाँ पर जो है what if any student got joining letter without getting starting explorer program mail. तो बता दो फ्रेंड बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको पहले आता है, क्योंकि अगर आप लोग ग्रेजुएट हो चुके हो तो आपको पहले देखने को मिलेगा। If you didn't get explorer program then how we can get incentive. बता दो फ्रेंड अगर आप लोग एक्सप्लोरर का प्रोग्राम का मेल नहीं आता है तो आपको जो फिर यहाँ पर I P exam, आपको जो आई एग्जाम वगैरह देने पड़ते हैं। लेकिन ये आप लोग श्योर रहना TCS हर एक बंदे को जो है एक्सप्लोरर प्रोग्राम का मेल सेंड करती है। तो फिर आप लोग यहाँ मैक्स श्योर रहना कि आपके पास जो है TCS के सबसे एक्सप्लोरर प्रोग्राम मेल का देखने को आएगा ही आएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पर जो है within 2 to 4 days you have given one give one exam, okay, IRA initial readiness assessment test, last time also same as IP और CPA। फिर बता दो फिर IRA exam जो आपका होता है वो आपका बेसिकली इंसेंटिव के लिए होता है। आपके स्कोर के हिसाब से आपको जो है पर इंसेंटिव देखने को मिलता है।
After joining the company in second year of your second month of your salary. Okay, तो यहाँ पर कुछ स्कोर लाने पड़ते हैं, उस स्कोर के आधार पर आपको तो फिर यहाँ पर जो है रेडीनेस मिलता है। अक्सर अगर आप लोग आई आर ए मिस करते हैं तो कोई भी डरने की बात नहीं है, आपको यहाँ पर तीन चांसेस देखने को मिलते हैं। आई आर ए अगर आप लोग फर्स्ट टाइम क्लियर नहीं कर पाते हो आपको अगेन एक मेल देखने को आएगा। अगर आप लोग फिर से क्लियर नहीं कर पाते हो तो फिर आपको TCS एक और सेंड करती है। अगर आप लोग तब भी क्वालिफाई नहीं कर पाते हो तो TCS आपको बैकलिस्ट कर देती है। ओके, तो ये बात आपको मेक श्योर रहना है। लेकिन सम केसेस में आपको लैब में भी TCS रख लेती है, लेकिन तीन बार में आपका एग्जाम क्वालिफाई हो ही जाता है। ओके, और यहाँ पर फ्रेंड मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी। ओके, एट्टी पर स्कोर लाने पर आपको फ्रेंड सिक्सटी थाउजेंड इंसेंटिव देखने को मिलता है। फिफ्टी फाइव स्कोर लाने पर आपको forty thousand, you will get incentive within one month of your salary. Okay, बता दो फिर यहाँ पर अगर आप लोग एट्टी प्लस स्कोर ला देते हो तो आपको पी आर एग्जाम देने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता। आप लोग को ऑटोमेटिक TCS जो है आई आर ए के एग्जाम के आधार पर और स्कोर के आधार पर आपको project एलोकेट कर देती है। Okay, after going to after going to company all student will divide into two category. पहला आपका होता है एक्सपी, दूसरा होता है आपका बीज। If score is greater than eighty plus in I R A, I P and C P A, then you will be getting a X P and बीज for score less than eighty in I R A, I R A, P R N, C P A. Okay, देखने को मिलता है। For who get less than eighty in I P N C P I R A, then TCS will provide one training in a group for fifteen to twenty five days. Okay, for uh, who get got more than 80 in IPS CP IR exam, then will TCS will provide one training in group for 6 to 9 days. Okay, और यहाँ पर after completing the training the TCS again conduct one exam called PR exam. तो ये का होता है project readiness assessment test. Note this test is compulsory to get TCS official project. तो आप लोग जब पी आर एग्जाम देते हो तो आपके स्कोर के और आपका परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको जो फ्रेंड यहाँ पर आपको project एलोकेट होता है। तो this is how TCS allocating a project to a particular candidates. Okay, for P R A project readiness assessment exam it is mandatory to clear and get score eighty plus, आपको स्कोर लाने ही पड़ते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। ओके, मैं P R A preparation video already बना चुका हूँ। If you fail fail P R A project readiness assessment exam, then TCS will again provide you training for seven to ten days. Okay, जो कि आपका एक्सप्लोर पर चल, चलता रहेगा। After clearing PRA project allocated allocating assessment exam, you will be receive call from RMG Resources Management Group team of the company for the project. They will also ask some question before assign the project to you. See resume technology. बता दो फिर आप लोग जो है पी आर एग्जाम क्लियर करते हो, उसके बाद आपको मल्टीपल मल्टीपल project जो आपका आर एम जी टीम होती है वहाँ से आपको कॉल वगैरह देखने को आते हैं। तो वहाँ पर बेसिकली आपको वो कुछ आपसे बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं for getting a project in into the TCS। तो आपको वो कुछ भी project दे सकते हैं depending upon their business demand and also in some cases also they will check your resume and they will ask some basic question from your resume and also your training. Like आपने ट्रेनिंग में क्या पढ़ा, क्या आपका ट्रेनिंग हुआ था, आपने पीआर में कितने स्कोर किए, आपका पीआर एग्जाम में क्या क्या आए थे, मतलब ऐसे कुछ बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। उसके बाद आपको फिर TCS यहाँ project एलोकेट कर देती है। तो I think that's it for this video. तो अगर उनमें कोई डाउट रहता है कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपको दूसरे वीडियो में। टिल then जय हिंद, जय भारत।